दोस्तों anything and everything with RM के चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग कैंट आर ओ गोल्ड के यूएफ मेम्ब्रेन की सर्विसिंग करना सीखेंगे, वो भी बिना किसी टूल के। क्योंकि मैं इसका टूल खो गया तो मैं आपको चम्मच के जो बैक साइड, मैंने एक चम्मच लिया, उसके बैक साइड से मैं इसे खोलूँगा। ये जो इसका पॉइंट होता है, मैं यहाँ से इसको प्रेस करूँगा और ऊपर से इसको पुल करूँगा, ऊपर से इसको खींचेंगे। आप चाहें तो किसी और जन की भी घर में मदद ले सकते हैं। ऐसे एक आदमी चम्मच से दबाए नीचे की ओर, दूसरा आदमी इसे ऊपर की ओर पुल करे, उससे ये आसानी से बाहर निकल आएगा। तो ये तो है इसे बाहर निकालने का तरीका। चलिए देखते हैं। इधर से मैंने चम्मच से प्रेस किया राइट हैंड से, लेफ्ट हैंड से मैं ऊपर की ओर पुश कर रहा हूँ, ये हमारा बाहर आ गया। अब इसके क्लीनिंग का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए एक ग्लास में पानी ले लिया और जो इसके साथ बॉक्स में सरिंज आती है वो ले ली साठ एम एल की। अगर आपके पास सरिंज नहीं है, सरिंज भी मिस हो गई तो मार्केट से सरिंज ले आए। अब इसके जो होता है यूएफ मेम्ब्रेन के दोनों साइड में दो देखिए पाइप से होते हैं, एक और छोटा होता है, एक और थोड़ा मोटा होता है। तो जिस ओर से मोटा है उस ओर ये सरिंज लगा के खूब प्रेशर से पानी को पास करना है, जिससे जो भी गंदगी इसमें जमा हो वो हमारी निकल आए। और ये प्रोसेस हम कई बार करेंगे। जब हम इस प्रोसेस को दूसरी बार करें, देखिए पहली बार हो गया। अब जब हम इसको दूसरी बार करेंगे तो एक ओर से थोड़ा इसे दबा के रखेंगे, एक ओर से पानी को बाहर नहीं निकलने देंगे, पानी को उसमें रोक के रखेंगे। और फिर बताऊंगा मैं आपको क्या करते हैं। देखिए मैंने पानी भरा फिर से सिरिंज में, एक ओर से मैं इसको रोक के रखूँगा, जिधर से पाइप पतला है और जिधर पाइप मोटा उधर से मैंने ये पानी को प्रेशर के साथ प्रेस किया। इतना ही पानी डालें जितना उसकी कैपेसिटी हो। आप बहुत ज़्यादा प्रेस करेंगे तो सिरिंज भी टूट सकती है, क्योंकि हमने एक ओर से रोक के रखा। अब दोनों ओर से इसको बंद कर लें, टोटी को बंद कर लें, इसे शेक करें, हिलाएं अच्छे से, जिससे मिट्टी जो इधर उधर की उधर उसकी वॉल्स में जमा हो गई हो यूएफ में, वो निकल के सब बीच में आ जाए। इसे चाहे तो किसी पत्थर पे या आप, आ, सिलबट्टे पे किसी भी चीज़ पे थोड़ा सा ठोक भी लें, चकला बेलन कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने देखिए अभी थोड़ा सा ठोक लिया। अब ऐसा करने के बाद, शेक करने के बाद फिर से सिरिंज में पानी भरेंगे और हम इसमें पास करेंगे। जिधर की हमारी टोटी मोटी है उसी ओर से कर रहे हैं। आप क्या कर सकते हैं, जिधर की टोटी पतली है उधर से भी एक दो बार पानी को पास कर सकते हैं, उससे और भी अच्छे से क्लीनिंग हो जाए। यही प्रोसेस को आप रिपीट करिए पाँच छः बार, तो देखिए कितना गंदा पानी हमारा निकलने लग गया। तो अब लगभग लगभग ये हमारा साफ़ हो गया। अब मैं बता दूँ इसको फिट कैसे करना है। फिटिंग के लिए बहुत ईजी है, लेके गए जिधर का हमारा पतला उधर से हमने प्रेस किया, प्रेस किया और वो उसी जगह से अपना फिट हो गया। अब आप देखिए पानी जो पहले मेरा बहुत धीमे आ रहा था, अब देखिए इसकी कैपेसिटी कितनी बढ़ गई है। ये तो पूरी लाइन्स ही आने लगी, पहले तो बूंद बूंद आ रहा था, देखिए कैसा तेज़ी से आने लगा। वो मैं उम्मीद करता हूँ आपके वीडियो काफ़ी काम आएगा। इसे लाइक करें तथा शेयर करें।